नमस्कार आज हम लोग सर्गम के साथ में एक गाना भी सीखेंगे जैसा कि मैंने प्रामिस किया था आप लोगों को तो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आपने जो मेरा पिछला एपिसोड था जो सर्गम जो हम से मिडल तक आये थे नॉट्स को लेकर के तो वह नॉट्स आपने अच्छे तरह से लगाना सीख लिया होगा लेकिन एक बात का ध्यान रखें आपकी जब तक आपके नॉट्स चाहिन लगेंगे आप स्टोफोन नहीं बजा पाएंगे और दूसरी बात मैंने आपको एक बात और भी बोली ती कि यह जो मेरा बेसिक लर करना आजाएगा और यह भी आजाएगा कि आप किस तरह से अपनको नॉट्स चाहिए तो शुरू करते हैं हमने जो पिछले जो सरगम बनाई थी वह एक बार रिपीट करेंगे और वह रिपीट करेंगे और दूसरा एक बात और यह जो मैंने बताया था कि हमेशा लगा के र अपन स्टार्ट करते हैं तो सबसे परज़े हमने सी नौट जो बजाय था लोवर वाला बजाय था वैसे तो मैंने आपका स्टार्टिण उपर से करवाय था तो उपर C middle तक आ गए थे, C middle तक आ आते हैं, तो C middle आ दोब दुबारा पजा के देखें, C middle लगाने का तरीका द्यान है, आपके वहले एक जो आपकी A note है, उसी को आप प्रेस कर दें, बाकी छोड़े तो वह C बन जाएगा, यह C note बन जाएगा, अब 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 आपन वापी आपकी से उपर चलेंगे, क्याते हैं, यह सरगम आपको, अब अपनी जो left hand है, उसका जो थम्ब है, उससे हम लोग octave की प्रेस करेंगे, और उससे क्या होगा, कि अपना आगे का जो टोन है, खुल जाएगे, मताब अपन मिडिल सर्गम बजाएगे, मिडिल सर्गम बजाएगे के लिए आपको क्या करना है, मैंना आपको पहली बताता है, स्टार्टिंग करेंगे, अपन कहा से, लोवर C से, मिडिल C तक आएगे, मिडिल C के बाद में हम क्या करेंगे, थम को प्रेस क कि खुल गई तो मतलब हम आगे के नॉट्स को जा सकते हैं जो कि मिडिल वाली अपनी सरगा में इसमें कि अब थत्त पर पोजिशन बनाना सीख लो अपना हाथ डायरेट आना चीज़ यह नहीं कि अपन यह टटोल टटोल करके दर देखना ऐसे नहीं है आपकी है कि फिंगर अपनी सही जगे पे पोजिशन पे रहनी चाहिए आप कभी सेक्सवान उठाओ यह फिंगर अपनी आजिए कभी उठाओ तीन निचे तीन उपर क्या करना है इसा है आप देखो अपन सी से स्टार्ट कर रहें अप अक्टेव की को हमने प्रेस कर दिया फिर आपी टी में आ जाये दिए इस ऑक्टेवकु प्रेस करके दिएब सी नोट दबववर आएगा तो यह और अपर में सरा जायेगा समझ में आए ना तो अभी आपको सी तक आपको कोई ऑक्टेव की को प्रैस नहीं करना है किवल यही सुर्व कान से सुने जाते हैं कैसे अब अपर को लगाना है डी कौन सा मिडिल वाला उसके लिए आपको इसने प्रैस करने और बाकी वही आपकी अपर की। आपको यह जो नाट है मैंने जब इसको अक्टेव की को प्रैस कर रखा तो यह अपका पर ओगा थे को आपका Si-not बजिए आपका एक तो लोवर, लोवर में आपको कुछ नहीं करना था है, कि वगल यह आल ही जो की है, इसको दबाना था, तो यह लोवर सी था, दूसरी, आपको यह जबाने दी, और इसी को हमने दी आउक्टिव की दबा दी दी अपड़ सा, तो सी नॉट्स के तीन पोजिशन आपके समझ म आपको प्रैक्रिस क्या करनी है, वो भी सुन दूआ, जैसे हैं। अब दोस्तों आप ने लोवर से मिडिल सरगम तक पहुँच गए हैं इसी की प्रैक्टिस करनी है लेकिन प्रैक्टिस भी आप थोड़ा सा एक एक नौट की करें जल्ली बाजिय ना करें, जल्ली बाजिय में कुछ मिलने वाला नहीं है हमको कुछ लोग अपना इंप्रेशन बारने के लिए सक्सोफोन बजाने लग जाते हैं लोगों की सामने एक गाना निकाल दे हो वावाई जूटली अपनको ऐसे नहीं करना अपनको अच्छा सक्सोफोन बजाने वाला बनना है गाने तो मैं वैसी सिखा दूँगा आपको जब खोगे लेकिन एक बात जब तक अपना हाथ अपन क्लियर ना कर ले तो मज़दाने नियाई ये आप ध्यान चे सुन लोग आप बढ़ी बजाओ मैं ये नहीं कहला किसी के सामने इंपेशन अपना ज़ाड़ना है तो बजाई कि कोई दितकत नहीं है बुरी बात नहीं है लेकिन बी सीरियस जयता मैं आपको तमझा रहा हूं मैं इसा ही कोशिश करो एक बार सर्गम पर आपका हाथ बैढ़ गया तो यह हमारी सी सर्गम मतलब सी नॉटेशन है वह मैं आपको बता रहा हूं अब सी नॉटेशन भी लेजाए अब इसको वैसे भी अपने इंग्लिश में ही बोलेंगे तो आप कई नोग चाते था हमको तर हिंदी में आप इंग्लिशन बताओं इंग्लिश में कुछे नहीं ही जो को साथ सूर्ट सब जीए पूरे दुनिया में ब्रमान में साथ सूरी हैं ना मलग लग दे तो आप सारे गमा पादा लिसा कर दो सीडी एपजी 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 कर दो एक फ्रेंच में तो कोई दूसर ही आता है डोल रहे दिमा तो ना टीड़ आते कुछ होता मेरे को मालूम है तो आप आपको क्या कर राएं जो सारगर्म में बजएगी थी उस्पी प्रेक्टिस कैसे कड़नी है आप जब मिडिल सी मoreं के बाद में आपको抛ान की प्रेंच कर ख़र अद गेंँर। ना और tapped me खासेन क सब्सक्राइब तो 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 तोड़ा मिठास आनी चीज शुर में मिठास आनी चीज अच्छा बज़रा है और एक बात और में बताना चाहूंगा यदि आपका आप जो एर का थ्रो है वो भी सही है फिर भी आवाज करका शारी है अपकी रीड के एड्जस्मेंट में करबड़ें आप उसको सैट करें यह नहीं कि प्रैक्टिस करें आप देखें तो चार बग बजाएं कि आपकी रीड आप बजने लगे ना उसी को मैंटन रहो है तो आप बजने लगे ना उसी को मैंटन रहो है और एक लेविल मैंटन रहो लेविल मैंटन होगा तभी आप के सुर सही लगे है क्याते है अब बीच में लगे हैं अब मैं आपको उताता हूं किस तरह से अपनको सर्गम सीखने हैं यह दूबारत थे ठोड़ा लंभे सूर लेते हैं अब हुआ है इस नहीं तो बारत नहीं यह दुदा है महा तक आगए हुआ है की अब है डिश्य में लागे सी मीडिल के बाद में आपको क्या करना है जैसी हैं डी प्रेस करेंगे रे रे विडिल वाला तो आप सारे नोट्स जो डी वाले वो लगेंगे आपने काता गागे जै को बिलुट सारे तो जैसे हूष झाले ऑच्छ्छ जैसे लिएक झाले जैसे हुश्च्छ्छ जैसे लिए हिए को युश्ट्टी जैसा है जाँ है यह है ना कोशिश करो कि यह तरह से आपकी एक्सराइज हो जाएगी मिदिल नॉट सी केवल आपको मिदिल नॉट सी की पात में जो डी बजाना है वो जैसे डी बजेगा जैसे रे बजेगा ईसमें आपको प्रेस करके बजेगा मैं यह वे नहीं बजेगा यदि आपने मिदिल सी बजा लिया और आपने ऑक्तिक जाए तो रे बहुंज आ जाए गा जैगा एणि हापन को यह नहीं चाहिए हापनको अपर हम को अपरनोट चाहिए जो को बीदिन नोट्स चाहिए तो उसको बजाने के लिए आपको अपर मिदिल सी की पाज में अक्टेव की को प्रैस करके टी बजाएंगे हुआ हाँ है अब आपको प्रैक्टिस करो तोड़ा जले ले करो कैसे यह आपको प्रैक्टिस करें है यह दो भी सार में कही बाद है अब मैं आपको सी मेजर स्केल में या स्टार्टिक में जो सबसे सेंपिल सौंग होता है जिसको सरगम सीखने के बाद आपको लगेगा कि हाँ याद मैं कुछ बजा रहा हूं वो अलम है गाना को सिखा रहा हूं आपने सुना होगा इक प्यार का रगमा है मौजों की रवानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं तेर मेरी कहानी है प्यीजिए जो काना है वो स्टार्ट होयेगा तो आपने इसको मिडिल सी में भी लेसकते हैं क्योंकि मिडिल सी में इसकते हैं और लोवर भी आसकते हैं यदि आपने लोवर सी से स्टार्ट कर दिया तो आपको नीचे कहा जाएंगी और नीचे नॉट्स लगाने थोड़े डिफिकल्ट होते हैं सी आप लगा लें सी के बाद में आप जो लास्टोलर नॉट है भी वह भी आप कोशिश करें तो लग जाएगा लेकिन दिफिकल्ट होता है तो अपन सी से स्टार्ट करेंगे हैं सी मिडिल से जबूँ आप नॉट्स कुट पैचानो आप काण से सुनो और आवाज को मिलाओ तो आपको नॉट्स की जरोथे नहीं बढ़ेगी मैं भी बजा रहा हूं इसको सिंप्ल में भया रहा हूं अभी मैंस मैं तो कोई हरकत दे रहा हूं मैं कुछु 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 स्पेशल इफेक्ट वो दिराऊं कुछ नी सिंपिल गाना वाजारों कि दे स्वारी गाना ठीक है स्वारी गाना ठीक है ठीक है ठीक है यह मैंने इसलिए बजाना सिखा है इससे आप खुद प्रैक्टिस करना और नॉटेशन तो आपको आई जाएंगे यह प्रैक्टिस करना और उसके बाद में आपको इस गाने को थोड़ा और इंप्रूव करना फिर आपको मैं किस तरह से हरकते भी जादी किस कौन सा नॉट्स किती दे तक रहेगा और किस तरह से इसमें वेरिशन लाएंगे यह मैं आपको बात बताऊंगा बहुत अंबा वीडियो याता है एक दिन में पुरा सक्सेमन कोई नी सिका सकता है इस बात खभी आप ज्यान पढ़ें तो दोसों एक बा मैं तो दोसों पता है इस आप बाता इस आप कि अनकों बाता है तो कि अले कि अबाता तो दो आपको जनी से इस ने न पीने सब्सक्राण। बढ़ हम निचिछ का जो हैंगा एप यह आप इस गाने के आप रैक्टिस करेंगे इस तरह याब अगले एपिसोड में सिंग लेना पर जरू थोड़ी आदियो अपन थार देखा दें अब लास्ट में लोवर सी से मीडिल सी से मीडिल सी से आपको उपर तक जाना है अब आप ट्रैक्टिस करें और प्रैक्टिस करते हैं दोस्तों प्रैक्टिस इंपर्डेंट है प्रैक्टिस इतना खरोगे उतने आपके हाद चलेंगे उतना आपका व्यमार चलेगा उतनी आपकी कान में शुरो की एक छाफ बनेगी इससे आप कभी भी आपको नोट लगा ना है तो आप लगा सकते हो आज के निलता ही बहुत हैं थैक्य एदिवे दिमें